हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mazagon Dock ship builder limited के तरफ से जो रिक्रूटमेंट निकल कर आया है। ये रिक्रूटमेंट एट्थ पास एट पास हैं यदि, या आप टेंथ पास हैं यदि, या आप आईटीआई पास हैं तो उनके लिए है। तो जो यदि आप एलिजिबल होंगे तो ज़रूर इस रिक्रूटमेंट के लिए आप फॉर्म को अप्लाई करिए। एट पास के लिए, टेंथ पास के लिए और आईटीआई पास के लिए यहाँ पे आया हुआ है। तो सबसे पहले मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ऑफिशियल लिंक, जिससे आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है। और जब आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे इक्कीस सात दो हज़ार इक्कीस यानी कि कल के डेट में ही रिलीज किया गया है। और मैं यहाँ पे बता दूंगा लास्ट डेट आपका क्या है। तो देखिए, बैच दो हज़ार इक्कीस व्यवसायिक प्रशिक्षु चयन से संबंधित आवेदन प्रक्रिया, नियम अधिनियम एवं चयन प्रक्रिया संबंधी जानकारी यहाँ दिया है। यानी कि selection of trade apprentice year 2021, application process, rule regulation and selection process related information इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे पूरी डिटेल पाने के लिए यहाँ पे क्लिक here for details पे क्लिक कर लेना है। तो आपको पीडीएफ ओपन हो जाएगा, इसे ओपन कर लीजिए। यहाँ पे पीडीएफ मैं ओपन कर दिया हूँ जो कि Mazagon Dock ship builder limited की तरफ से आया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर जो दिया हुआ है M D L A T S slash zero two slash दो हज़ार इक्कीस। यहाँ पे आपको वर्ष दो हज़ार के लिए चार सौ पच्चीस ट्रेड अप्रेंटिस चयन का अप्रेंटिस यहाँ पे निकला हुआ है। यदि देखिए यहाँ पे, यदि आप यहाँ पे मिनिमम आप ग्रुप एंड यहाँ पे दिया हुआ है, यदि ग्रुप ए से आप भरना चाह रहे हैं यानी कि आपके इसके लिए आपको क्लास टेंथ पास होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे ड्राफ्टमैन मैकेनिकल के लिए जो टोटल सीट आया हुआ है बीस सीट है, इलेक्ट्रीशियन के लिए चौंतीस सीट है, और फिटर से यदि क्लास टेंथ के बाद यदि अप्लाई कर सकते हैं फिटर में बासठ सीट है, और पाइप फिटर में बहत्तर सीट है, और स्ट्रक्चरल फिटर में आपका टोटल तिरसठ सीट है। यहाँ पे जो प्रशिक्षण अवधि हो रहेगी वो दो वर्ष के लिए रहेगा। प्रथम तीन माह तक आपको तीन हज़ार रुपये दिया जाएगा, उसके पश्चात आपको छः हज़ार रुपये दिया जाएगा और द्वितीय वर्ष में आपको छाछठ सौ रुपये दिया जाएगा। क्लास टेंथ से यदि आप फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं तो एक आठ दो हज़ार इक्कीस को आपका मिनिमम एज पंद्रह साल और उन्नीस वर्ष के बीच में होना चाहिए। यदि आप आईटीआई उत्तीर्ण हैं, आईटीआई पास आउट हैं यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं फिटर स्ट्रक्चरल के लिए यहाँ पे बीस पोस्ट आया हुआ है। उसके बाद इलेक्ट्रीशियन के लिए पंद्रह पोस्ट, पाइप फिटर के लिए पंद्रह पोस्ट, वेल्डर के लिए पंद्रह पोस्ट और कोपा यानी कि कंप्यूटर ऑपरेटर प्रोग्रामिंग असिस्टेंट के लिए पंद्रह पोस्ट आया हुआ है। यहाँ पे आपको जो ट्रेड है यानी कि फिटर और इलेक्ट्रीशियन के लिए आठ हज़ार पचास रुपये मिलेगा, और उसके अलावा यदि पाइप फिटर है, वेल्डर है, कंप्यूटर है, कोपा है तो आपको सतहत्तर सौ रुपये मिलेगा। और आपका एक आठ दो हज़ार इक्कीस को जो एज होना चाहिए सोलह से इक्कीस वर्ष होना चाहिए। यदि आप एट पास आउट स्टूडेंट है, फॉर्म को भरना चाहते हैं तो आप रिगर में भर सकते हैं जिसकी सैंतालीस पोस्ट आया हुआ है, और वेल्डर, गैस और इलेक्ट्रिक्स में छब्बीस पोस्ट आया हुआ है, आप फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे आपका ट्रेनिंग दो वर्ष के लिए रिगर के लिए रहेगा और वेल्डर के लिए एक वर्ष तीन माह के लिए रहेगा।
पच्चीस सौ तीन माह के लिए मिलेगा। उसके बाद पश्चात आपका पाँच हज़ार रुपये हो जाएगा। उसके बाद द्वितीय वर्ष में पचपन सौ रुपये हो जाएगा। यदि आप एट पास आउट हैं तो मिनिमम एज चौदह वर्ष होना चाहिए और अट्ठारह के बीच में होना चाहिए एक आठ दो हज़ार इक्कीस तक। और अन्य वरीयता की बात करें, यहाँ पे आपको छूट भी मिलेगा। अगर आप एसटी कैंडिडेट हैं या ओबीसी कैंडिडेट हैं तो एसटी एससी से हैं तो पाँच साल के लिए और ओबीसी से हैं तो दस साल के लिए, और यदि दिव्यांग है तो दस वर्ष के लिए यहाँ पे आपका एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा। अब यहाँ पे मिनिमम एज इसेंशियल क्वालिफिकेशन मैं आप लोगों को बता दूं तो जो टेंथ पास हैं उनके लिए क्या क्या होना चाहिए। उम्मीदवार सामान्य विज्ञान पास होना चाहिए और गणित विषय से उत्तीर्ण होना चाहिए यदि आप ड्राफ्टमैन मैकेनिकल में भर रहे हैं तो, ठीक है। यदि आप टेंथ पास पे से इलेक्ट्रीशियन भर रहे हैं तो आपका भी यहाँ पे सेम वही है कि आपका विज्ञान और गणित पास आउट होना चाहिए। फिटर ट्रेड के लिए भर रहे हैं तो भी आपका विज्ञान और क्लास टेंथ में विज्ञान परीक्षा और गणित विषय होना चाहिए। और स्ट्रक्चरल फिटर से आप यदि भर रहे हैं तो भी आपके पास जनरल साइंस और मैथमेटिक्स होना चाहिए और 50 परसेंट मार्क के साथ पास आउट होना चाहिए। तो ये था पाइप फिटर के लिए यदि आप भर रहे हैं तो आपको भी यहाँ पे भी मैं बता दूं कि देखिए यहाँ पे आपका हाई स्कूल पास होना चाहिए 50 परसेंट मार्क के साथ यदि O B C E W S है तो यहाँ पे मतलब मिनिमम आपको 50 परसेंट पास आउट होना चाहिए टेंथ पास में। यदि आप ग्रुप बी यानी कि आईटीआई पास आउट है तो देखिए स्ट्रक्चरल फिटर के लिए आपको फिटर या इलेक्ट्रीशियन या प्लम्बर या वेल्डर या कंप्यूटर ऑपरेटर, प्रोग्रामिंग असिस्टेंट या कारपेंटर व्यवसाय में आईटीआई किसी सरकारी या सरकारी मान्यता प्राप्त संस्था से उत्तीर्ण होना चाहिए, तो ये ध्यान रखिएगा। इलेक्ट्रीशियन के लिए हो चाहे ये सभी मैंने यहाँ पे बता दिया किससे पास आउट होना है, आप किसी भी सरकारी या सरकारी मान्यता प्राप्त संस्था से, यानी कि आप प्राइवेट से भी पास आउट किए हैं तो आप एलिजिबल हैं, इसमें आप भर सकते हैं। यहाँ पे अन्य बातें आपको मैं एट पास आउट स्टूडेंट की बात करूँ तो मिनिमम आपका एट पास होना चाहिए, वो भी आपका विज्ञान और गणित विषय होना चाहिए, ठीक है। अगर आप पास आउट हैं एट पास तो रिगर और वेल्डर ट्रेड में आप भर सकते हैं, मिनिमम आपका फिफ्टी परसेंट यहाँ पे होना चाहिए। अन्य इंपॉर्टेंट चीज़ों पे मैं और डिस्कस करना चाहता हूँ तो चलिए और देखिए आगे कैसे आपका यहाँ पे कितना फीस होगा, ये सभी मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ आप लोगों से। तो वीडियो को अंत तक बने रहेगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। यहाँ पे देखिए आपकी राष्ट्रीयता जो होनी चाहिए ये इंडियन होना चाहिए, भारतीय नागरिकता होनी चाहिए। अब सिलेबस की बात करें, चलिए सिलेबस की मैं एक जगह पे बात कर ले रहा हूँ, सभी सिलेबस एक साथ में बात कर ले रहा हूँ। यदि आप टेंथ पास आउट पे से ही mechanical draftsman, electrician, fitter, pipe fitter और स्ट्रक्चरल फिटर के लिए यदि आप अप्लाई करेंगे तो आपका इंग्लिश और जीके से 25 क्वेश्चन आएगा, फिजिक्स से 25 क्वेश्चन, केमिस्ट्री से 25 क्वेश्चन और मैथमेटिक्स से 25 क्वेश्चन। टोटल 100 क्वेश्चन आएंगे क्लास टेंथ वालों के लिए। आईटीआई पास आउट स्टूडेंट है तो आपका इंग्लिश और जीके से 25 क्वेश्चन, ट्रेड थ्योरी से 25 क्वेश्चन और वर्कशॉप कैलकुलेशन से 25 क्वेश्चन और इंजीनियरिंग ड्राइंग से 25 क्वेश्चन। टोटल 100 क्वेश्चन आपको आएंगे यदि आप आईटीआई पास आउट कैंडिडेट हैं और फॉर्म को फिलअप किया है। और ऐसे ही एट पास हैं और तो आपका सिलेबस क्या होगा, इंग्लिश और जीके 25 क्वेश्चन, फिजिक्स 25 क्वेश्चन, केमिस्ट्री 25 क्वेश्चन और आपका मैथमेटिक्स 25 क्वेश्चन, टोटल 100 क्वेश्चन आपका आएगा। एग्जामिनेशन सेंटर सभी के लिए मुंबई, नागपुर, पुणे और औरंगाबाद, यही चार जगह पे आप लोगों का एग्जाम सेंटर बनने वाला है। ठीक है, एग्जामिनेशन सेंटर आपका चेंज नहीं किया जाएगा, इसी में आपका होगा। सेकेंड स्टेज में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट्स में आपको देखिए क्या क्या लगेगा, यदि आप एज एज सर्टिफिकेट लगेगा, कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन लगेगा, कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको ले जाना है। मेडिकल अलाउ किया जाएगा, आपका मेडिकल भी चेकअप होगा मेडिकल ऑफिसर के द्वारा, कंपनी द्वारा, जैसे कि आपका मेडिकल में एक्सरे होगा, ब्लड टेस्ट होगा, ठीक है, यही देखेंगे कि शुगर वगैरह या एक्सरे में देखेंगे कहीं आपका हड्डी टूटी वगैरह टूटा तो नहीं है। थर्ड स्टेज जो होगा इसमें आपको अलॉटमेंट किया जाएगा मेडिकल एग्जामिनेशन और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद। ठीक है, आपको मेरिट लिस्ट पे आपको उसके हिसाब से आप लोगों को ट्रेड दिया जाएगा। यहाँ पे शुल्क जो लगेगा इस फॉर्म को भरने के लिए सौ रुपये लगेगा, सौ रुपये आवेदन शुल्क है प्लस बैंक शुल्क जो लगेगा वो, तो ये ध्यान रखिएगा। ओबीसी, ईडब्ल्यूएस या एएफसी कैटेगरी से है तो सौ रुपये प्लस बैंक चार्ज लगेगा। उसके बाद एसटी, एससी या दिव्यांग कैंडिडेट है तो आपको एक रुपये भी नहीं देना होगा, यानी कि जीरो फीस में आपका होगा। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट जानकारियाँ थी। और मैं आप लोगों को बता दूं, no hostel accommodation will be provided by the company, यानी कि आपको हॉस्टल सुविधा प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। और इम्पोर्टेंट डेट यदि आपसे डिस्कस कर दूं तो आपको सबसे पहले देख लीजिए इस फॉर्म को भरना कैसे है। तो सबसे पहले आपको जो ऑफिशियल लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, वहां कैरियर सेक्शन में ऑनलाइन रिक्रूटमेंट अप्रेंटिस में चले जाना है और क्रिएट न्यू अकाउंट पर क्लिक करके अपना फॉर्म को फिलअप करना है। अब यहाँ पे हम बात करें इंपॉर्टेंट डेट के आपके, तो डेट जो स्टार्ट हुआ है आज ही से स्टार्ट हुआ है। ऑनलाइन एप्लीकेशन बाईस सात दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो गया है फॉर्म को भरना। उसके बाद ये form online application last date रहेगा दस आठ दो हज़ार इक्कीस तक लास्ट डेट रहेगा। Date of declaration list eligibility not eligible candidate जो होगा ये सोलह आठ दो हज़ार इक्कीस को रिलीज कर दिया जाएगा। उसके बाद last date of representation regarding ineligibility candidate, जो भी यहाँ पे नॉट एलिजिबल कैंडिडेट होंगे उनको एक बार मौका दिया जाएगा।
कि वो नॉट एलिजिबल है तो क्यों एलिजिबल है, उनको सुधार करने का बाईस आठ दो हज़ार इक्कीस को मौका दिया जाएगा। और आपका जो एडमिट कार्ड और हॉल टिकट ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा आपका सीबीटी बेस्ड पे, तो तेईस आठ दो हज़ार इक्कीस को रिलीज कर दिया जाएगा। और आपका date of conduct online examination fourth week of August 2021 में आप लोग का पेपर हो जाएगा, ठीक है। और भी एडवाइस किसी भी तरह के लिए आप इस पे विजिट कर सकते हैं, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो मैंने यहाँ पे आप लोगों को सभी इंपॉर्टेंट डेट्स, एलिजिबिलिटी, सिलेबस और कौन-कौन से ट्रेड आए हुए हैं, कौन-कौन से पास आउट कैंडिडेट ये फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, सारी डिटेल से वीडियो को बता दिया है, वीडियो में बता दिया है। यदि आप वीडियो को शुरू से नहीं देखा है तो शुरू से देखिएगा, एक भी भाग स्किप न करिएगा। और यदि चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और गाइज एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, यदि आप व्लॉगिंग चैनल देखना पसंद करते होंगे तो व्लॉगिंग चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, एक बार विजिट करके प्लीज़ उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सपोर्ट करिएगा गाइज। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys. इसी तरह के जॉब अपडेट्स पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा।